दोस्तों, हम हमारे ज़िंदगी में बहुत से ऐसे लोग देखते हैं जिन्हें हम कुछ काम कहते हैं तो उनका पहला आंसर रहता है नहीं करके। फिर वो काम सिंपल हो या कुछ कठिन काम हो, हर किसी काम को उनका पहला आंसर रहता है कि ये काम मुझे जमने वाला नहीं है, या कुछ ऐसे बहाने बताते हैं जिससे वह काम करने से टला जा सके। और यह क्यों होता है, यह हम देखेंगे इस lycopodium के podcast में। नमस्कार, मैं डॉक्टर kamlesh Suryawanshi, आपका होम्योपैथिक मित्र। होम्योपैथिक टॉक शो में डॉक्टर kamlesh Suryawanshi आपका बहुत बहुत स्वागत करते हैं। दोस्तों, बेसिकली मैं एक homeopathic doctor हूँ। मेरा इस podcast के माध्यम से यह उद्देश्य है कि हमारे जो homeopathic doctor भाई और जो विद्यार्थी है उनको homeopathy बहुत ही सरल, स्पष्ट और इजी तरीके से शेयर करो और उनके प्रैक्टिस में इस podcast के माध्यम से मैं कैसे मदद कर सकूं, यह मेरा प्रमुख उद्देश्य है। Homeopathy कितनी अच्छी असरदार है यह हम दुनिया भर में फैला सके, यह मेरा दूसरा उद्देश्य है। वैसे ही इस podcast के लेक्चर के माध्यम से आपकी अर्निंग अच्छी हो, यह मेरा तीसरा उद्देश्य है। दोस्तों, हर रोग का एक साइकोडायनामिक होता है और इसीलिए यह साइकोडायनामिक पहचानना बहुत इंपॉर्टेंट होता है। मेरा प्रयास होगा इस podcast के माध्यम से आपको हर जो रोग है उसका साइकोडायनामिक आपको कैसे आ जाए, आप कैसे पहचाने कि समझो आपके सामने कोई मस्कुलोस्केलेटल की प्रॉब्लम लेके आए, कोई थायराइड की प्रॉब्लम लेके आए, कोई डायबिटीज़ की प्रॉब्लम लेके आए, कोई हाइपरटेंशन की प्रॉब्लम लेके आए, कोई एक्जिमा की प्रॉब्लम लेके आए, तो इस रोगों का साइकोडायनामिक क्या है, उसका मूल कारण अगर आप सोचेंगे, उसका एलिमेंट्स आप ढूंढ निकालेंगे तो आप सिमिलिमम तक पहुंचना बहुत ही आसान हो जाएगा। और इसीलिए इस podcast के माध्यम से मैं आपको साइकोडायनामिक जो मुझे आता है वो शेयर करने की कोशिश करूंगा। मेरे जीवन का एक मंत्र है, ऐसा काम करो जिससे आपको जो नहीं पहचानते हैं वो आपको पहचानने लगे और जो आपको पहचानते हैं उनको आपका अभिमान लगे। बहुत ही आत्मविश्वास की कमी रहने वाला आदमी, लेकिन उतना ही खुद को शक्तिशाली, आत्मविश्वास से भरा हुआ यह दिखाने वाली व्यक्ति यानी lycopodium.
इस रेमेडी के जो लोग होते हैं उनका खुद के कॉन्फिडेंस पे या उनकी जो क्षमता है उनके ऊपर ही भरोसा होता नहीं है, और इसीलिए कोई भी चीज़ उनको करनी है तो उनको एक डर सा उनके मन में होता है। इसलिए बहुत बार कोई भी काम इनको कहे तो पहले उसको ये ना कहते हैं, इनके मुंह से पहले हाँ करके आता ही नहीं है। इसके दो कारण हो सकते हैं। एक तो उनका लो कॉन्फिडेंस और सेकंड इनको ऐसे लगता है कि अगर मैंने वो काम ठीक से नहीं किया तो फिर मेरा सामाजिक स्तर जो अभी है वह नीचे आ जाएगा, लोग मेरे बारे में क्या सोचेंगे। और इस सामाजिक स्थान को लेके इनके मन में बहुत ही डर होता है। और इसीलिए अगर इनको जिस चीज़ में आत्मविश्वास नहीं है वह चीज़ करने में यह पहली बार ना कहते हैं। इसीलिए हम बहुत सारे लोग देखते हैं कि एक ही जॉब पे, एक ही पोजीशन में बहुत दिन तक वहाँ काम करते रहते हैं। अगर इनको फॉर्चुनेटली इनकी बढ़ोतरी भी हो गई तभी भी ये प्रमोशन नहीं लेते हैं, क्योंकि उनको ऐसे डर लगता है कि अगर जो पोजीशन मुझे मिलने वाली है उस पोजीशन में मैंने अच्छा काम नहीं किया तो यह उसकी एक सटल फियर होती है। यहाँ एक रूब्रिक है, डिक्टेटोरियल पावर लव ऑफ, यानी ये तो डिक्टेटोरियल है ही, इसके साथ ही उसको पावर का बहुत ही प्यार है। यह खुद को हुकुमशाह समझता है और मेरे हाथ के नीचे जो लोग हैं वो मेरी प्रजा है या मेरी गुलाम है, ऐसे उसको हमेशा लगते रहता है। और ऐसे यह व्यक्ति इसीलिए अपना जो इम्पोर्टेंस जो है या मुझ में यह कमी है ये छिपाने के लिए और मुझे ये जो सत्ता मिली है उसको कायम रखने के लिए हमेशा उनके नीचे वाले जो आदमी है जिनको ये गुलाम या प्रजा समझता है उनको दबाने की कोशिश करते रहता है, उनको बहुत ही तकलीफ देते रहता है। इसके पीछे उसकी वजह क्या होती है कि मुझसे कोई आगे ना बढ़े या मेरी ऊपर वाली पोजीशन इसको ना मिले, और यही डर के कारण वह दूसरों का छल करते रहता है।
इसलिए अपने से जो बड़े हैं, बुजुर्ग है या बुद्धि से श्रेष्ठ है या फिजिकली बहुत मुझसे अच्छे है या मेरे पद से इसका जो स्थान है वो बहुत ऊंचा है, ऐसे लोगों से बात करते समय lycopodium हमेशा हिचकिचाता है, इसके मन में एक डर होता है। वेयरएज इससे नीचे वाले जो व्यक्ति है इनसे ये बहुत ही गंदे तरीके से व्यवहार करता है। इसलिए वहाँ रूब्रिक है hard for inferior and kind for superior. Dictatorial, dictatorial talking with air of command. जो हाथ के नीचे व्यक्ति है उनको हमेशा भला बुरा कहते हैं, उनका उनको वो तुच्छतापूर्ण लक्ष्य से देखते रहता है और इसीलिए वहाँ रूब्रिक है सेंसोरियस, कॉन्टेम्पचुअस। और यही बात इनके घर में भी देखी जा सकती है। समझो उदाहरण के तौर पर एक हस्बैंड है जिसमें आत्मविश्वास बिल्कुल नहीं है या आत्मविश्वास की कमी है, वह अपने पत्नी के साथ मैं हुकुमशाह हूं ऐसे व्यवहार करते रहता है, उसके ऊपर हमेशा रोब झाड़ते रहता है, मेरी पत्नी मुझसे आगे ना बढ़े, फिर वो मेंटली, सोशली, इकोनॉमिकली किस चीज़ में भी वो मुझसे आगे ना जाए, इसके लिए हमेशा ये बहुत कॉशियस रहता है। और यह होने के लिए वह हमेशा अपने बीवी को अपने कंट्रोल में रखना चाहता है। उसका, उसको अपना जो ओपिनियन है वो व्यक्त ही करने नहीं देता, हमेशा दबाने की कोशिश करते रहता है। उसके ऊपर हमेशा वो चिड़चिड़ करते रहता है, उसे भला बुरा कहते रहता है। अगर उसने अपना ओपिनियन पेश करने की भी कोशिश की तभी भी वो उसको इतने भद्दे ढंग से वो वहाँ चुप कर देता है। आगे जाके उस पत्नी को समझता है कि मेरे पति के सामने मुझे मुंह बिल्कुल खोलना नहीं है। बहुत बार तो यह पति इसको मारता भी है। अगर समझो इसके पत्नी का समझो कोई जॉब है और उस जॉब में इसकी पोजीशन इस पति से थोड़ी ज़्यादा है या इसको जो सैलरी मिल रही है वो उसके पति से थोड़ी ज़्यादा है, तभी भी मन में से यह अपने पत्नी के बारे में बिल्कुल खुश नहीं रहता।
उसके साथ हमेशा कुछ ना कुछ तो झगड़े करते ही रहता है। उसको हमेशा कुछ भला बुरा कह के क्रिटिसाइज करते हुए हमेशा उसका कॉन्फिडेंस नीचे करने की कोशिश करते रहता है। वो पत्नी मेरे कंट्रोल में रहे ऐसे कुछ करते रहता है, लेकिन समाज के सामने ऐसे पेश आता है कि मैं मेरे पत्नी के ऊपर कितना प्यार करता हूँ, मैं उसकी कितनी केयर करता हूँ। बहुत बार तो ऐसे भी होता है कि वह अपने पत्नी को नौकरी भी छोड़ने के लिए कहता है या उसको मजबूर कर देता है। या मुझे एक केस याद आ रही है। कुछ दिन पहले मेरे पास एक महिला आई थी। उसने कहा कि डॉक्टर साहब, मेरा सर बहुत दर्द कर रहा है, मुझे एसिडिटी भी बहुत होती है और ऐसे बहुत सारे मुझे कंप्लेंट्स है। आजकल तो मेरे बाल भी इतने झड़ने लगे कि आप पूछो मत। जब मैं कंघी करती हूँ तो कम से कम एक 20-25 बाल तो आते ही है। अब मुझे टेंशन होने लगा है कि अब मैं क्या करूँ। तो मैंने इसकी थोड़ी सी फैमिली हिस्ट्री पूछी तो इसने कहा कि डॉक्टर, मेरा लव मैरिज हुआ है। मुझे ऐसे लगा कि यह आदमी आगे जाके कुछ कर पाएगा, लेकिन जब शादी हो गई तब मेरा जो डेल्यूजन था वह टूट गया, क्योंकि यह आदमी अपने ज़िंदगी में कुछ भी नहीं कर पाएगा, यह मुझे अब पक्का मालूम पड़ा है। यह घर में कुछ काम नहीं करता, ना किसी जॉब पे जाता है, कोई इसको काम पे लगाए इसीलिए मैं कहाँ सिफारिश करती हूँ तो वहाँ भी वह इंटरव्यू को जाता नहीं है, लेकिन घर में यह रोब झाड़ते रहता है, मुझे हमेशा क्रिटिसाइज करते रहता है। अगर घर चलाना है तो उसके लिए पैसे चाहिए। अगर यह नौकरी नहीं कर रहा है, कुछ काम धंधा नहीं कर रहा है, तो मैंने सोचा कि मैं ही घर पे कुछ काम धंधा लाऊं और अपने घर का गुजारा करूं। इसीलिए मैंने एक छोटा सा बिजनेस स्टार्ट किया। यह आदमी को यह भी पसंद नहीं आया, उसने वो बिजनेस बंद करवाने को मुझे मजबूर कर दिया। फिर कुछ दिन ऐसे ही चले, लेकिन पैसों के बगैर तो कुछ चलता नहीं है, तो मैं मेरे रिश्तेदारों से पैसे मांगने लगी। मेरे माँ ने मुझे बहुत अच्छी हेल्प की, लेकिन कितने दिन ऐसे चलेगा। इसलिए शर्म के खातिर मैंने मजबूरी से कुछ घर में काम लाना स्टार्ट किया, जिससे कुछ पैसे मिले। यह काम भी इस पति महाशय को पसंद नहीं है और उसने वह काम भी मुझे छोड़ने के लिए मजबूर कर दिया। इसको अगर कुछ कहे कि भाई तू कुछ कर, तो इसको गुस्सा आ जाता है, इसका ईगो हर्ट हो जाता है, फिर ये खाना पीना छोड़ देता है।
जाके बिस्तर पे लेट जाता है। फिर आप इसको बहुत बार मनाइए, इसके हाथ पैर पड़िए, तब फिर ये पति महाशय उठ जाते हैं और फिर खाना वगैरह खाते हैं। लेकिन तभी भी ये अपने ईगो में रहते हैं, मेरे मैके वाले को भला बुरा कहते रहते हैं। इस पत्नी को मैंने तो जो उसकी दवा थी वो दे दी, लेकिन इसके साथ ही मेंटेनेंस कॉज भी ठीक होना चाहिए, इसीलिए इस पति को मैंने lycopodium प्रिस्क्राइब की। और फिर एक महीने के बाद यह जो महिला थी उसके प्रॉब्लम्स तो चले ही गए, लेकिन इसके पति का बिहेवियर भी कम्प्लीटली चेंज हो गया और उनके घर में आनंद का वातावरण खिलने लगा। अब दोनों में बहुत ही अच्छा म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग होता है। यह homeopathy का चमत्कार होता है जो ना कि आपके फिजिकल प्रॉब्लम्स सही करता है, तो आपको सोशली, मेंटली, फिजिकली, फैमिली और एजुकेशनली बैलेंस कर देता है और आपको सक्सेस की तरफ जाने के लिए वह रास्ता दिखाता है। lycopodium का यह सुंदर प्रवास हम ऐसे ही चालू रखेंगे हमारे अगले एपिसोड में। धन्यवाद, धन्यवाद। आपने आपका बहुमूल्य समय निकाल के मुझे सुना, इसलिए मैं आपका मनपूर्वक आभारी हूँ। इस मेडिकल प्रैक्टिस में अगर हमें सक्सेसफुल होना है तो हमें हर रोज़ कुछ ना कुछ नया ज्ञान लेना बहुत ही इम्पॉर्टेंट है और मुझे विश्वास है यह आप नया ज्ञान प्राप्त करते ही होंगे। इस एपिसोड का अधिक से अधिक फ़ायदा होने के लिए आप इसके नोट्स निकालें और वह यूज़ करो और आप क्या सीखे यह कमेंट में टाइप कीजिए। वैसे ही अधिक से अधिक होम्योपैथ तक यह podcast की इंफॉर्मेशन पहुंचाने के लिए इस एपिसोड को शेयर करें। यह शेयर करें इंस्टाग्राम पे, व्हाट्सएप पे और हर जगह जहां आप इसको पहुंचाना चाहते हैं आप प्लीज़ पहुंचाइए और ध्यान रखें कि मुझे टैग करें। फिर मिलेंगे इस homeopathic talk show by doctor Kamlesh Suryawanshi अगले एपिसोड में। धन्यवाद।